दोस्तों gst के दो इम्पोर्टेंट अपडेट इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। पहला है GSTR-3B को लेकर, क्या GSTR-3B की रिवीजन को अलाउ कर दिया गया है? ये एडवाइजरी आपके सामने ओपन की है। इस एडवाइजरी में लिखा है कि कुछ टैक्स पेयर को रिवाइज करने के लिए अलाउ किया गया है, तो कौन से टैक्स पेयर को किया गया है? तो दोस्तों यहाँ क्या हुआ है, कुछ टैक्स पेयर का जो डाटा है उनके फाइलिंग प्रोसेस में एरर हुई थी, एरर हुई है या फाइलिंग प्रोसेस के दौरान कुछ डिफरेंस आ रहा है बिटवीन जो gst सिस्टम में डेटा सेव हुआ है और जो एक्चुअल डाटा फाइल किया गया था टैक्स पेयर के द्वारा आईटीसी टेबल में और टैक्स लाइबिलिटी में, वो दोनों ही सेव करते समय पोर्टल में साइट पर ही मिस्टेक हो गई है। तो इस एरर को एग्जामिन किया गया and deliberated by, by grievance related committee के द्वारा। तो फिर कमेटी ने डिसाइड किया है जो ये रिटर्न है जिसमें एरर हुआ है इनको रीसेट किया जाएगा और टैक्स पेयर को अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वो इन गलतियों को ठीक कर सके। तो जिन टैक्स पेयर के पोर्टल से ये गलती हुई है केवल उन्हीं टैक्स पेयर को मेल भेजी गई है और उन्हीं टैक्स पेयर के डैशबोर्ड पर ये रीफिलिंग का ऑप्शन आ रहा है, तो आप उसको यूज़ करके करेक्ट कर सकते हैं। और उन टैक्स पेयर से रिक्वेस्ट की जा रही है जिनके पास ये मेल आई है और अपनी थ्री बी को रिफिल कर दे 15 डेज रिसिप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन। तो दोस्तों टैक्स पेयर के लिए एक बड़ी राहत है, अगर आपसे कोई थ्री बी में मिस्टेक हो गई थी और तो आपको रिफिल का ऑप्शन दिया जा रहा है, ये एक बड़ी राहत है। और बाकी रिफिल करने के लिए जो नॉर्मल टैक्स पेयर है उनको किसी भी तरह का कोई भी रिलीफ नहीं दिया जा रहा है। दोस्तों अब बात करते हैं 16/4 की। 16/4 में आपको आईटीसी क्लेम करना होता था, जिस भी ईयर के आपको आईटीसी क्लेम करना होता हो तो नेक्स्ट ईयर के सितंबर मंथ तक आप आईटीसी को क्लेम करना होता है। लेकिन दोस्तों अब इस डेट को फिक्स कर दिया गया है, ये डेट बढ़ाकर 30 नवंबर कर दी गई है। आईटीसी क्लेम कर सकते हैं, यानी जिस ईयर का आप आईटीसी क्लेम करना चाहते हैं उसके नेक्स्ट ईयर के 30 नवंबर तक आप आईटीसी क्लेम कर सकते हैं। पहले आप 30 सितंबर तक आईटीसी क्लेम कर पाते थे, लेकिन उस डेट को अब फिक्स और एक्सटेंड परमानेंट कर दिया गया 30 नवंबर।